हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। छियासठवीं बीपीएससी बिहार एसएससी बिहार दरोगा को ध्यान में रखते हुए Gatnachakr की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत भारतीय इतिहास के आधुनिक भारत के क्वेश्चन को देखते हैं ताकि एग्जाम में आपका कोई क्वेश्चन ना छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं आधुनिक भारत के क्वेश्चन। आज का टॉपिक है स्वराज पार्टी का गठन। इसके हम लोग नोट्स के माध्यम से देखते हैं। वर्ष 1919 के भारतीय शासन अधिनियम द्वारा स्थापित केंद्रीय तथा प्रांतीय विधानमंडलों का कांग्रेस ने गांधी जी के निर्देशानुसार बहिष्कार किया था और वर्ष 1920 के चुनाव में भाग नहीं लिया। असहयोग आंदोलन की समाप्ति और गांधी जी की गिरफ्तारी के बाद देश के वातावरण में एक अजीब निराशा का माहौल बन गया था। ऐसी स्थिति में मोतीलाल नेहरू तथा सी आर दास ने नई विचारधारा को जन्म दिया। मोतीलाल नेहरू तथा सी आर दास ने कांग्रेस को विधानमंडलों के भीतर प्रवेश कर अंदर से लड़ाई लड़ने का विचार प्रस्तुत किया तथा वर्ष 1923 के चुनाव के माध्यम से विधानमंडल में पहुँचने की योजना बनाई। किंतु वर्ष 1922 में कांग्रेस गया अधिवेशन में बहुमत के साथ इस योजना को अस्वीकार कर दिया गया। नेक्स्ट है सी आर दास इस दौरान कांग्रेस के अध्यक्ष थे, ने कांग्रेस की अध्यक्षता से त्यागपत्र दे दिया और जनवरी 1923 में मोतीलाल नेहरू के साथ मिलकर स्वराज पार्टी की स्थापना की। इस पार्टी का मुख्य उद्देश्य चुनाव के माध्यम से माध्यम से काउंसिलों में प्रवेश करता था, उन्हें काम न करने काम न कर, करने देकर वर्ष 1919 के भारत शासन अधिनियम का उच्छेदन करना था। नेक्स्ट है सी आर दास स्वराज पार्टी के अध्यक्ष तथा मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव थे। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखेंगे। श्रीनिवास अयंगर मद्रास प्रांत स्वराज पार्टी के संस्थापक तथा एन सी केलकर स्वराज पार्टी के अन्य प्रमुख नेता थे। वर्ष 1925 में विठ्ठल भाई पटेल सेंट्रल लेजिस्लेटिव केंद्रीय विधानमंडल असेंबली के अध्यक्ष चुना जाना स्वराज्यों की एक महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। चितरंजन दास को देशबंधु के नाम से जाना जाता था। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, देशबंधु का तात्पर्य है the friend of nation. Chittaranjan Das England के वकालत की पढ़ाई करने के बाद स्वदेश आकर बैरिस्टर हो गए तथा वकील के रूप में इनके सबसे बड़ी सफलता अलीपुर बम कांड केस में अरविंद घोष को बचाना बचाव करना था। इन्होंने इन, इन्होंने कहा था स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए, केवल वर्गों के लिए नहीं। 16 दिसंबर 1922 को इंडिपेंडेंट पार्टी बनाने का निर्णय मदन मोहन मालवीय तथा मोतीलाल नेहरू ने लिया था। मदन मोहन मालवीय हिंदू महासभा के संस्थापक सदस्य थे। अब हम लोग इसके क्वेश्चन के माध्यम से देखें तो पहला क्वेश्चन है, भारत में स्वराज पार्टी की स्थापना निम्नलिखित कारणों में से एक है अथवा एक के लिए अधिक की गई है। तो इसका आंसर क्वेश्चन हम लोग देखिए, गांधी जी द्वारा सहयोग आंदोलन वापस लेना, दूसरा काउंसिलों में प्रवेश कर उन्हें काम न करने देकर उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम का उच्छेदन करना, ब्रिटिश सरकार द्वारा दमन, भारतीयों द्वारा इस आशय की अनुभूति उसके प्रशासन का अनुभूति प्राप्त करना चाहिए। तो इसका आंसर पहला और दूसरा होगा। इसकी व्याख्या देखिए, वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस के भारतीय शासन अधिनियम द्वारा स्थापित केंद्रीय तथा प्रांतीय विधानमंडलों का कांग्रेस में गांधी जी के निर्देशानुसार बहिष्कार किया था। वर्ष दो उन्नीस सौ बीस के चुनाव में भाग नहीं लिया। असहयोग आंदोलन की समाप्ति और गांधी जी के गिरफ्तारी के बाद देश के वातावरण में एक अजीब निराशा का माहौल बन गया था। ऐसी स्थिति में मोतीलाल नेहरू तथा सी आर दास ने एक नई विचारधारा को जन्म दिया। मोतीलाल नेहरू तथा सी आर दास ने कांग्रेस को विधानमंडलों में भीतर प्रवेश कर अंदर से लड़ाई लड़ने का विचार प्रस्तुत किया तथा वर्ष 1923 के चुनाव के माध्यम से विधानमंडल में पहुँचने की योजना बनाई, किंतु 1922 में कांग्रेस के गया अधिवेशन में बहुमत के साथ इस योजना को अस्वीकार कर दिया गया। सी आर दास इस दौरान वे कांग्रेस के अध्यक्ष थे, ने कांग्रेस की अध्यक्षता से त्याग पत्र दे दिया और जनवरी 1923 में मोतीलाल नेहरू के साथ मिलकर स्वराज पार्टी की स्थापना की। इस पार्टी का मुख्य उद्देश्य चुनाव के माध्यम से काउंसिलों के प्रवेश कर तथा उन्हें काम न दे, काम न करने देकर 1919 के भारत शासन अधिनियम का उच्छेदन करना था। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने स्वराज पार्टी निर्माण करने के लिए कांग्रेस के अध्यक्ष पद से त्याग पत्र दिया था? तो सी आर दास ने। नेक्स्ट है, स्वराज पार्टी का गठन किसकी असफलता के बाद हुआ था? तो इसका आंसर होगा असहयोग आंदोलन। नेक्स्ट है, स्वराज दल की स्थापना की असफलता बाद हुई थी तो असहयोग आंदोलन। नेक्स्ट है, स्वराज पार्टी को संस्थापित किया गया था तो सी आर दास तथा मोतीलाल नेहरू ने। नेक्स्ट है, स्वराज दल की स्थापना किसने की थी? चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने की थी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन स्वराज पार्टी के गठन से संबंधित थे? तो इसका हम लोग आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर सी आर दास और मोतीलाल नेहरू होगा। नेक्स्ट है, मोतीलाल नेहरू सी आर दास द्वारा उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में गठित पार्टी का क्या नाम था? तो यह स्वराज पार्टी। नेक्स्ट है, मोतीलाल नेहरू स्वराज दल के नेता थे, निम्न में से कौन दल में नहीं था? तो सी राम राजगोपालाचारी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन स्वराज पार्टी के संबंधित नहीं थे? तो इसका आंसर होगा राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट है, बिहार में स्वराज दल का गठन किसने किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा श्री कृष्ण सिंह ने। नेक्स्ट है, निम्न घटनाओं का सही कालक्रम होगा। तो इसका आंसर सी है, पहले लखनऊ समझौता, फिर जलियांवाला कांड, फिर बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु, तब स्वराज दल की स्थापना। लखनऊ समझौता 1916 में, जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919, बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु 1920, स्वराज दल की स्थापना 1923। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता पूर्व भारत में निम्नलिखित में से किसने केंद्रीय विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन किया था? तो एम जिन्ना ने किया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन देश बंधु के नाम से प्रसिद्ध है? तो चितरंजन दास बंधु प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए, केवल वर्गों के लिए नहीं, इसके लिए प्रसिद्ध सूत्र की घोषणा की है तो सी आर दास ने की है। नेक्स्ट है, कांग्रेसी नेताओं द्वारा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट की निंदा करने पर कई नरमपंथियों ने पार्टी को छोड़कर निम्न में से कौन सी पार्टी का गठन किया है? तो इंडियन लिबरल फेडरेशन किया है।
नेक्स्ट है, इसको सम्मिलित करना है। तो निम्नलिखित में से कौन सोलह दिसंबर उन्नीस सौ बाईस को इंडिपेंडेंस पार्टी बनाने का निर्णय लिया था? तो इसका आंसर होगा दो और चार, मदन मोहन मालवीय और मोतीलाल नेहरू। नेक्स्ट है, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का प्रथम भारतीय अध्यक्ष स्पीकर कौन था? तो विठ्ठल भाई पटेल था। नेक्स्ट है, वे राष्ट्रीय नेता कौन थे जो 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष निर्वाचित किए गए? तो इसका आंसर होगा विठ्ठल भाई पटेल। नेक्स्ट है, अगस्त 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन था? तो विठ्ठल भाई पटेल था। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को एक दो बार अच्छे से रिवीजन कर ले ताकि आपका रिवीजन हो जाए। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक साइमन कमीशन को लेके। Thank you.